कर दो हलो एवरिवन आप ने तीजगार्ग वेलकम तो नाय चैनल मिद पाइट क्लासिस and guys हम discuss कर रहे हैं the basic concept of grammar and the type of tenses, this is the fourth part of type of tenses guys से पहले मैंने तीन video upload कर दिया है type of tenses की, अगर आप उनों नहीं देखिए तो please उनको देखिए और आपके लिए कुछ भी useful हो, तो please like कीजिए, subscribe कीजिए and share कीजिए so this is the fourth part, let's begin so guys मैंने अपने पहले तीन video में present indefinite, present continuous and past indefinite को मैंने cover किया है, so we are talking about today the past continuous so let's begin past continuous होते क्या है guys, पहले यह जान लेते, unfinished ongoing action in the past plus finish action so guys, आप इस चीज़ को ऐसा समझते है कि अगर आप कल कोई काम कर रहे थे exactly, मैं आपको example देखो कि अगर आप 12 बज़े कुछ कर रहे थे कल, तो आज कोई आप से पूचे कि आप 12 बज़े कल क्या कर रहे थे, तो आप उसको बताएंगे कि I was having my lunch okay guys, so I was having my lunch, मैं आपना खाना खा रहा था, ठीक है, तो वो past को ongoing action था, अगर आप से कोई past के बारे में पूचे कि आप इस time क्या कर रहे थे, या आप इस दिन क्या कर रहे थे, ठीक है, भले आपको specific time आपको ना दे, क्योंकि specific time बनके तो वो कुछ और ही बन जाता है guys, so भले आपको past continuous sense को define करेगा, plus finish action, और guys, finish action का meaning क्या है, माल लीजे, अगर आप रात को खाना खा रहे हैं, और suddenly आपको एक call आजाता है, ठीक है, तो आप उस खाना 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 खा रहे होंगे, उसको छोड़ कर आप call receive करोगे, तो ongoing action था, आपने उसको छोड़ दिया, finish पहले क्या अगर आप एक company में work करते हैं, इसका best example यह सुकता है, कि अगर आप एक company में work करते हैं, suddenly आप dinner कर रहे हैं, suddenly आप boss call आता है, ठीक है, और next day आप से कोई आपका friend पूछता है, कि आप क्या कर रहे हैं, तो इस time जब boss call है, तो I was having my dinner when I got the call of boss, ठीक है, तो इस तरह से आप उस च इसको बनाएं कैसे हैं, form जो है हमारी subject was, first form was ing and object, okay guys, तो कैसे में करेंगे, I was bathing the ganga yesterday, मैं गंगा में कल नहा रहा था, okay guys, we were learning our lessons, हम कल अपना part याद कर रहे थे, I was having a dinner with my family when the doorbell rang, मैं अपने family के साथ खाना dinner कर रहा था, जैसे ही दर्वाजे की घंटी बजी, the power went out while the children were studying, light चली गई, जब, light चली गई, जब बच्चे स्टडी कर रहे थे, अब गाई, एक बहुत major concern यह है कि was आपको use कहां पर करना है, तो was आपको कहां पर use करना है, was कहां पर use करते हैं, singular subject के साथ, जैसलिक सिंगलर subject में means आपका क्या है, कि I, he, she, it, उसके साथ was use करने वाले है, और were plural subject के साथ मतलब means क्या है, you, we, they, okay guys, so this is complete, coming to the next, guys, यहां पर एक और बहुत बड़ा changes क्या है, कि मैंने चीज को दो पार्ट में divide कर दे, ताकि आप इस चीज को अच्छे समझ सके, पहला पार्ट क्या है, कि when the work is in the ongoing in the past, मतलब work past में चल रहा है, just like, मैंने आपको दो चीज में पताया है, ongoing action in the past plus finished action, तो पहले वाला जो कौन सा, ongoing action in the past है, और second वाला कौन सा है, ongoing action in the past plus finished action, okay guys, तो मैंने इसको दो चीज में divide कर दिया है, आप देखते हैं, इसको करना कैसे है, आप इसको करेंगे कैसे, अगर, अगर first time आ है, कि मैं कल किताब पढ़ रहा था, होगा, तो आपको ongoing action है, आपने इसमें कोई भी ना काम आपको ongoing छोड़ कर आपने कोई दूसरा काम किया है, exactly, तो आपको same formula यूज करना है, कौन सा वाला, present, past continuous वाला, कौन सा, subject, words, verb, verb, verb की first form में, ing and object, अगर guys, in case second condition आती है, जो की आज आपको प्रेंडिंग में हैं, बहुत ज़्यादा, तो आपको क्या करना है, पहले आपको वही first formula लगाना है, जो अब अब है, first type वाला formula लगाना है, then, आपको क्या करना है, past indefinite वाला formula लगाना है, अगर आपको पास इंडाफिन आपने वीडियो नहीं देखिए, तो आप इसके अलावा हमारा कोई action नहीं है, अगर आप कहीं पर आपको दो action आ रहे हैं, तो आपकी obviously first type है, it was raining yesterday, कल बारिश पड़ रही थी, अब देखिए यह है, second type, third sentence, third or fourth, second type है, when I was waiting for bus, at bus stop, I saw a car accident, जब मैं bus stop पर bus का wait कर रहा था है, मैंने क्या देखा, car accident देखा, तो कई जो मैंने पहले sentence बनाया है, past continuous में बनाया है, second sentence में बनाया है, past indefinite, आप इस चीज़ को अच्छे समझ सकते हैं, कैसे, I was waiting, waiting मतलब work की first form में ing, for bus at bus stop, I saw a car accident, saw मतलब C की second form होती है, saw, okay guys, so I saw a car accident, ऐस okay guys, I think it is clear, fifth sentence क्या है, you are beating your servant, तुम अपने knocker को प्रेट रहे थे, तो यह आपका वही first type हो जाता है, okay guys, so आपको इस चीज़ में बहुत, मतलब books में साब इसको study कर सकते हैं, betterly study कर सकते हैं, कुछ sentence बना सकते हैं, और अगर आपको guys की एक more video चाहिए, तो आप comment section मुझे बिता सकते हैं, अगर आपके यहाँ पर भी clear नहीं हो रहा है, तो मैं से कुछ और sentence बना कर आपको provide कर सकता हू Okay guys, coming to the next topic, negative tense, guys, आपको इसमा कुछ नहीं करना है, सिर्फ helping verb के बागे, not लगा देना है, बिल्कुल rest sentence clear होने माला है, बिल्कुल as it is, बिल्कुल same, okay guys, some boys were not eating mangoes, कुछ लड़के आम नहीं खा रहे थे, the peon was not ringing the bell, chapra si bell नहीं बचा रहा था, my mom was not reading a Gita, तो वो Gita नहीं पढ रहे थी, these girls were not doing their homework yesterday, इन लड़कियों नहीं पना homework नहीं किया तकल, the farmers were not playing the field, और फाम अपना किसान खेत नहीं जोत रहा था, okay guys, इंटार केटी में क्या करना आपको guys, helping verb को ही आगे निकाल देना, words were according to the subject, singular है थो was, plural है थो वर, बाकी करा है sentence as it is, was Mohan reading here yesterday, were you going to station yesterday, was the teacher advising you yesterday, was she washing her cloths, were you learning your lesson yesterday, clear guys, okay, so guys, मैंने जैसे कि कल की वीडियों बोला था, past indefinite की वीडियों बोला था, कि मैं आपको बताने वाला हो कि मैंने present perfect cue, पहले नहीं किया, past indefinite या past continuous, पहले क्यों उठा लिए, so guys, इसका ये reason था कि मैं अपनी, मुझे first four video का review करना है, तो आप इस चीज हमने लगाया है, हमने subject plus verb की first form में s, yes, according to the subject, singular है, तो s लगेगा, नहीं plural है, तो नहीं लगेगा, plus object, to I drink coffee every morning, तो I को जो guys हम define करते है as a plural form करते है, mainly, तो यहाँ पर इसलिए हमने drink मतलब पीना, यहाँ पर drink में s लगने वाला था, अगर हम यहाँ पर ही होता तो, यहाँ पर second video में थी, I am drinking coffee, मैं coffee पी रहा हूँ, यह जो first वाला तो मैं जिसलिए कि अपनी first video में बताया था, present simple tense वाला, habitual routine facts होते है, second video में क्या होता है, आपका ongoing action जो आप present में कर रहे हो, past simple tense में, I drank coffee yesterday, मैंने कल coffee पी थी, जो आप पहले कर चुके हो, जो चला जा चुका है, जो वापस का call आया, तो यहाँ पर है, second time हमने use कर रहे है, first time भी use कर सकते हैं, कोई बात नहीं, इस चीज़ का, so past continuous tense means ongoing action in the past plus finished action, तो इस चीज़ को आपका मिलकर क्या बनाते है, आपका एक past continuous tense बनाते है, guys अगर आपको यह वीडियो पसंद आई, तो please इसको like कीजिए, comment कीजिए, और share कीजिए, और subscribe से जरूर कर देना, guys, please, और मुझे comment section में बता है, कि वीडियो कैसी लगी आपको, और अगर कुछ improvement की जरूरत है, तो please guys मुझे बता है, क्योंकि आप सब की नीन से जादा मेरे लिए कुछ नहीं है, guys, यह सब जो भी कर रहा हूं, आपके लिए ही कर रहा हूं Okay guys, so thank you so much, next video मिलते हैं